दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ujjwal Sansar में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम B.sc Ag first semester के fundamentals of agronomy जो आपका एक टॉपिक है उस पर चर्चा करने वाले हैं। तो आपका जो आज का टॉपिक रहने वाला है वह है crop rotation and its principle. या जो दोस्तों आज का जो टॉपिक रहने वाला है वह है crop rotation and its principle. दोस्तों, इससे पहले हमने B.sc Ag के जितने भी टॉपिक्स हैं लगभग लगभग उनको कवर कर लिया है और हमारे इस चैनल पर B.sc Ag first semester से लेके एट सेमेस्टर तक सभी सब्जेक्ट्स के जो टॉपिक वाइज टॉपिक जो वीडियो हैं वह डाले जा चुके हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने fundamentals of agronomy के सभी वीडियोस को नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लोग जाके वहाँ से उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो बात करते हैं crop rotation. जी हाँ दोस्तों, crop rotation होता क्या है? तो crop rotation क्या है, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि एक निश्चित भूमि पर फसलों को अदल बदल के बोना, यानी मतलब, जो लैंड है वह सेम रहेगा और क्रॉप को क्या हुआ चेंज करना चाहिए, उसी को हम क्या बोलते हैं, crop rotation बोलते हैं। तो जैसे क्या है कि भूमि के एक ही टुकड़े पर एक निश्चित क्रम में वैकल्पिक रूप से अलग-अलग फसलों को उगाना, जिससे क्या होता है मिट्टी की उर्वरता को नुकसान, नुकसान पहुंचाए बिना कम से कम निवेश से अधिकतम लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य को एक निश्चित अवधि के में भूमि को के एक टुकड़े पर लगातार अलग-अलग फसलों को उगाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, crop rotation कहते हैं। यानी कहा, आ, कहने का मतलब है कि एक निश्चित भूमि पर फसलों को अदल बदल कर उगाना, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखकर कि जो भूमि की उर्वरता शक्ति है उसे कोई नुकसान ना पहुंचे, यानी भू-, भूमि की उर्वरा शक्ति को नुक्स-, नुकसान पहुंचाए बिना निश्चित भूमि के टुकड़े पर फसलों को अदल बदल के बोना ही क्या कहलाता है, फसल चक्र या crop rotation कहलाता है। उसके बाद तो अब बात करते हैं कि इसके सिद्धांत कौन-कौन से हैं, यानी किस प्रकार से इन्हें, आ, मतलब फसल चक्र को किस प्रकार से अप्लाई किया जाता है और फसल चक्र को किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है। तो इसके कुछ टॉपिक्स हैं, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ टॉपिक दिए हुए हैं, पाँच से छः आठ आठ टॉपिक हैं। उसके बाद हम इन पे चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि एक चीज़ हम आप लोगों को पहले समझा देते हैं कि क्या होता है कि जो, अ, जब crop rotation को अप्लाई किया जाता है तो पहले एक सीरियल क्रॉप रहेगा, ठीक है, उसके बाद एक सीरियल क्रॉप के पास एक दलहनी फसल रहेगी, एक दलहनी के बाद फिर एक सीरियल क्रॉप होगा। यानी एक फसलों की बुआई के बाद दलहनी फसलों को, मतलब एक फसल के बाद दलहनी फसल, फिर कोई फसल, फिर दलहनी फसल, फिर कोई फसल, फिर दलहनी फसल, इस प्रकार से इसे हम उगाते हैं। तो यही इसका प्रिंसिपल है। तो कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, तो चलिए देख लेते हैं। तो पहला है कि मोसला जड़ वाली फसलों, देखिए यहाँ पे मोसला, मोसला जड़ वाली फसलों के बाद रेशे, ज-, रेशेदार जड़ वाली फसलों को उगानी चाहिए, जिससे मिट्टी में पोषक तत्वों की उचित और समान मात्रा में उपयोग में मदद मिलती है। यानी एक बार क्या मोसला जड़ वाली, यानी जो गहरे जड़ वाली फसलें होती है, एक बार उन्हें उगाना चाहिए, उसके बाद एक बार रेशे वाली फसलें उगानी चाहिए। क्यों उगानी चाहिए, अभी हम इन सब टॉपिक को कवर करने के बाद बताते हैं।
अगला है फलीदार फसलें, फली, फसी, फलीदार फसलें गैर, गैर फसी, फलीदार फसलों के बाद उगानी जानी चाहिए। फलियां मिट्टी में वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिर, स्थिर करती हैं और मिट्टी में अधिक कार्बनिक पदार्थ को जोड़ती हैं। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जो हमारी दलहनी फसलें होती हैं या जो आ, मतलब आ, मतलब फलीदार फसलें होती हैं, उनके जो जड़ों में एक बैक्टीरिया पाया जाता है। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि जब आप किसी दलहनी फसल को आप देखते होंगे, जो इसकी जड़ें होती हैं उनमें छोटे-छोटे आप लोग गांठें देखे होंगे, इस प्रकार के गांठें बने होते हैं। आप चाहे मटर में या फिर मूंगफली में या फिर मूंग में या जितनी भी दलहन वाली फसलें हैं, चाहे अरहर में, उनको उखाड़ के देखेंगे तो उनके जड़ों में छोटे-छोटे गांठें बने होते हैं। तो क्या होता है कि उन गांठों में एक बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम होता है राइजोबियम। तो वह जो बैक्टीरिया होता है वह एनवायरनमेंट का यानी वायुमंडलीय नाइट्रोजन को क्या करता है, मृदा में क्या करता है, स्थिरीकरण करता है। तो उन्हें बोने से क्या होता है कि मृदा में जो कार्बनिक पदार्थों की मात्रा होती है वह बढ़ती है और मृदा में जो नाइट्रोजन की मात्रा भी क्या होती है, बढ़ती है। अगला पॉइंट दिया है हुआ है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका अगला पॉइंट दिया हुआ है, दिया है कि अधिक विस्तृत फसलों के बाद कम विस्तृत वाली फसलों को अपनाना चाहिए। जिससे क्या होता है कि एक बार हम ज़्यादा ग्रोथ और डेवलपमेंट वाली फसलों को उगा दिए, उसके बाद दूसरे बार जो हम लोग फसल को लगाते हैं, फसल को ट्रांसप्लांटिंग करते हैं या फसल की प्लांटिंग करते हैं, तो अगली बार हमें कम फैलने वाली फसलों को लगानी चाहिए। क्यों? क्योंकि जब ज़्यादा फैलने वाली फसलें रहेंगी तो वह हमें यील्ड ज़्यादा देंगी। तो जो फसलें यील्ड ज़्यादा देती हैं उनका जो न्यूट्रिएंट का ऑब्जेक्शन होता है, जो न्यूट्रिएंट का अवशोषण करती है, पोषक तत्वों का अवशोषण करती हैं, वह पोषक तत्वों का क्या होता है, अवशोषण भी बहुत ज़्यादा करती हैं। तो बस इसीलिए कि एक बार अगर ज़्यादा फैलने वाली फसलें लगाए हैं तो दूसरी बार हमें कम फैलने वाली फसलों को भी लगाना चाहिए। अगला है, एक ही परिवार की फसलों को लगातार नहीं उगानी चाहिए क्योंकि वे कीटों और बीमारियों के लिए वैकल्पिक मेज़बान की तरह काम करती हैं। जैसे क्या होता है कि कोई एक स्पीसीज की जो आपकी क्रॉप है, जैसे आप मान लीजिए ग्रेमिनी कुल की जो फैमिली है, जैसे ग्रेमिनी कुल का है, ठीक है, या जैसे धान गेहूँ है, ज्वार बाजरा मक्का, ये सब आपके कैसे हैं, ग्रेमिनी फैमिली या पोएसी फैमिली से क्या करते हैं, बिलोंग करते हैं। तो बहुत सारे इंसेक्ट ऐसे होते हैं जो मोनोफैगस होते हैं या ओलिगोफैगस होते हैं, ठीक है। दो इंसेक्ट ऐसे होते हैं, मोनोफैगस होते हैं और ओलिगोफैगस होते हैं। कुछ पार्टिकुलर स्पीसीज पे अपना प्रभाव डालते हैं और कुछ पार्टिकुलर फैमिली पे अपना प्रभाव डालते हैं। तो अगर हम एक ही प्रकार के फसलों को बार बार उगाएंगे तो उसमें जो बीमारियां हैं और कीटें हैं उनके लगने के जो चांसेस होंगे वह ज़्यादा से ज़्यादा क्या होंगे, उसमें कीट और इंसेक्ट्स लगेंगे। अगला है एक आदर्श फसल चक्र वह है जो परिवार को अधिकतम, परिवार का मतलब स्पीसीज है, फैमिली है। आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्योंकि आप लोगों ने कहा है कि इंग्लिश में तो बहुत सारी क्लासेस पड़ी हुई हैं यूट्यूब पे, तो हिंदी में आप क्लासेस अपलोड कीजिए, तो बस हिंदी में आप लोगों के लिए अपलोड किया जा रहा है। तो परिवार का मतलब फैमिली है, को का एक आदर्श, यह एक आदर्श फसल चक्र हुआ है जो परिवार को अधिकतम रोजगार प्रदान करा, प्रदान करता है और कृषक कृषि श्रम, कृषि मशीन और उपकरणों की कुशलतापूर्वक उपयोग किया जा सकता है। यानी हमें उस फैमिली के पौधों को उगाना चाहिए जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड मिले, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि हमारी जो एग्रीकल्चर है, हमारा जो कृषि है, उसका एक ही उद्देश्य है कि कम से कम लागत में अधिक से अधिक क्या करना है, हमें उत्पादन प्राप्त करना है। क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि हमारे देश में किस प्रकार के किसान हैं, सबसे ज़्यादा सीमांत किसान हैं जिसे मार्जिनल फार्मर कहते हैं, तो उनकी आय कितनी है आप लोग सब कुछ जानते होंगे। और अगर आप हमारे वीडियो को रेगुलर देख रहे हैं तो आप लोगों को सारी चीज़ें एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई जानकारियाँ मिलती होंगी। और अगर आप, आप लोगों को समझ में आ रहा है टॉपिक टू टॉपिक तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला है, फसल का चयन मांग के आधार पर होना चाहिए। जैसे क्या होता है, जैसे आपका कोई लैंड है वह अम्लीय है, क्षारीय है या वाटर लॉक्ड है, या जो भी फसल, सॉरी जो आपका लैंड है, जो आपकी भूमि है, वह किस प्रकार के फसलों की मांग करती है। जैसे जल भराव वाली फसलों की मांग करती है तो, तो वहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, धान को लगाना चाहिए। क्योंकि आप लोगों को बता पता होगा कि धान जो फसल है वह सबसे ज़्यादा क्या जल की डिमांड करती है, हमें वहाँ गन्ना लगाना चाहिए। तो ये सारे फसल को वहाँ पे चुनाव करना चाहिए। अगर वहाँ पे हम मक्का और ज्वार बाजरा लगा देंगे तो वह क्या है कि वह डूब जाएंगे या हो नहीं पाएंगे, क्योंकि ये जो फसलें हैं इनकी वाटर रिक्वायरमेंट काफ़ी कम होती है। अगला है, फसलों का चयन समस्या आधारित होना चाहिए। जब फसलों का किसी, किसी फसलों का चयन करना चाहिए तो बस सेम चीज़ें जो हम इसमें बताएं वही चीज़ आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगला है कि फसलों का चयन किसान के आर्थिक स्थिति के अनुरूप में होना चाहिए। जैसे क्या है कि बहुत सारी फसलें हैं, जैसे आप तंबाकू का पकड़ लीजिए या बहुत सारी ऐसी फसलें हैं जैसे गन्ना हो गया या आलू हो गया, तो ये सब फसलों की जो सीड होती हैं बहुत महंगे आते हैं। जितने भी इनके सीड, इनके बीज होते हैं वो बहुत महंगे आते हैं। तो किसान के आर्थिक स्थिति के आधार पर चयन करना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसान को कोई आया, कोई एग्रीकल्चरिस्ट आया, कोई उन्हें भड़का दिया या उन्हें कोई समझा दे कि आप ये चीज़ करेंगे, आप मछली पालन करेंगे, मुर्गी पालन करेंगे, तो इस पे इसमें ज़्यादा चीज़ें हैं, ज़्यादा अर्निंग आपको होगी या ज़्यादा आपको आर्थिक लाभ होगी। तो किसान को क्या, किसान के अंदर आप लोगों को पता करें, किसान के आर्थिक स्थिति के आधार पर उसे क्या करना चाहिए, फसलों का चुनाव करना चाहिए। ज़्यादा महंगी फसलें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा महंगी फसलें वह ले लेगा तो उनका जो देखभाल भाल है, ठीक है, उनका जो मैनेजमेंट है वह सही से नहीं कर पाएगा। अगला है, चयनित फसलें मिट्टी और जलवायु परिस्थिति के अनुकूल भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बहुत सारे फसलों को हम लगा दें, जैसा कि आप लोगों को लोगों ने अपने फॉरेस्ट्री में एक प्लांट का नाम सुना होगा जिसे बोलते हैं लिप्टस का आप लोगों ने नाम सुना होगा, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्राकृतिक का आतंकवादी बोलते हैं, या जलकुंभी का नाम सुना होगा। तो ऐसे प्लांटों को हमें नहीं लगाना चाहिए कि जिससे हमारे इन्वायरमेंट को क्या हो, हार्म हो, हमारा इन्वायरमेंट क्या पॉल्यूटेड हो, हमारे इन्वायरमेंट में क्या हो, पर्यावरण जो प्रदूषण है वह ना हो। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें जो फसल का है क्या करना चाहिए, चुनाव करना चाहिए। अगला है कि फसल चक्र के लाभ, यानी जो हम लोग crop rotation अपनाते हैं, ठीक है, उनके कौन-कौन से लाभ हैं। तो अगला आगामी फसलों के लिए लाभकारी, लाभकारी। अगर हम लोग एक फसल के बाद, जैसे हम लोग क्या किए, पहले धान उगाए हैं, धान उगाने के बाद हम फिर क्या किए, दलहनी फसल को उगा उगाए हैं, फिर दलहनी के बाद जो भी फसल उगाएंगे तो आप लोगों को पता होगा कि यह जो फसल है यह क्या करता है, नाइट्रोजन का क्या करता है, मृदा में स्थिरी स्थिरीकरण करता है। तो इसके बाद जो भी फसल हम उगाएंगे उसके रूट क्या होंगे, मृदा में जाएंगे, और मृदा में जाने के बाद जो यह आपका क्या है, जो या नाइट्रोजन है या इस या नाइट्रोजन इसके जड़ों को यानी इस प्लांट को मिलेगा, तो इस प्लांट को क्या होगा, लाभ होगा। तो वही कह रहा आगामी फसलों के लिए लाभकारी, यानी हम जब crop rotation को अपनाएंगे तो जो नई फसलें हैं वो हमारे फसलों के लिए क्या होगा, लाभकारी होगा। अगला है वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिर स्थिर करके मिट्टी की उर्वरता को बनाए रखती है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, बताया है कि मृदा में क्या होता है, नाइट्रोजन का क्या करता है, स्थिरीकरण करता है। अगला है मृदा सूक्ष्म जीव जीवी गतिविधियों को प्रोत्साहित करता है। तो जब नाइट्रोजन वगैरह रहेगा, जब उनके जो प्लांट के रेजिड्यू होंगे जब वो मृदा में मिलेंगे तो क्या होंगे, मृदा में जो आ, मतलब माइक्रोब्स हैं, जो उनकी जो पॉपुलेशन है वह इंक्रीज होगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये टॉपिक जो है ओवरऑल अच्छे से समझ में आया होगा। और दोस्तों एक बार फिर से आपको बताते बताना चाहते हैं कि हमारे इस चैनल पर B.sc agriculture first semester से लेकर B.sc एग्रीकल्चर के एट सेमेस्टर तक की सभी क्लासेस बिल्कुल फ्री हैं। अगर आप लोगों ने वह सब वीडियो नहीं देखा है तो जाके देखिए, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या आप प्ले लिस्ट में जाके उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।